बहुत दिनों से इस बात पे सवाल उठ रहा है कि COVAXIN, जो कि इंडिया की इंडिजीनियसली मेड ड्रग है, इसको WHO का अप्रूवल कब मिलेगा। देखिए क्या है ना, जैसे जैसे इंटरनेशनल इकोनॉमी खुल रही है, हमारे देश के लोग बाहर जाना चाहते हैं, बाहर नौकरी करने जाना चाहते हैं, घूमने के लिए जाना चाहते हैं, तो उसके लिए वैक्सीन आपको लगी हुई होनी चाहिए। अभी कोविशील्ड को ज्यादातर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने अपना अप्रूवल दे दिया है, चाहे वो WHO हो, चाहे वो यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी हो। लेकिन जब बात आती है आपकी COVAXIN की, तो COVAXIN को अभी WHO का अप्रूवल तक नहीं मिला है। इनफैक्ट तीन महीने पहले की बात है, यूएस का ये जो फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन करके डिपार्टमेंट है, इसने हमारी COVAXIN की एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया। बेसिकली ये एप्लीकेशन इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन की थी। जैसे हमारे यहाँ पे इंडिया में drug controller general of India emergency use authorisation की परमिशन देता है, उसी प्रकार से यूएस में देता है यूएस का food and drug administration department. US food and drug administration department ने इसको रिजेक्ट कर दिया। किस बेसिस पर रिजेक्ट किया? तो एफडीए का बोलना है कि भाई COVAXIN की भारत बायोटेक कंपनी ने प्रॉपर तरीके से क्लिनिकल ट्रायल के डाटा को सबमिट नहीं किया है। इनफैक्ट जो फेज थ्री का क्लिनिकल ट्रायल डाटा था उसका एक बहुत मेजर चंक सबमिट नहीं किया गया एफडीए के पास, इसलिए यहां पे अप्रूवल नहीं दिया गया। तो जब इस प्रकार की न्यूज उठी तो ये जो भारत बायोटेक के मालिक हैं, जो फाउंडर हैं कृष्णा एला, इन्होंने यहां पे स्टेटमेंट दिया। इन्होंने बोला कि अब हमको इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन नहीं चाहिए, अब हमको फुल अप्रूवल चाहिए। फुल अप्रूवल और इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन में क्या फर्क होता है? देखिए, अगर आप यूएस में फुल अप्रूवल की बात करिए तो वहां पे एक प्रोसेस होता है जिसको बोला जाता है BLA process, biologic licence application process. इस बीएलए प्रोसेस के थ्रू बहुत सारे स्टेप्स होते हैं, जैसे कि आप यहां देख सकते हैं applicant information, product manufacturing information, pre clinical studies, clinical studies, labelling. तो इस बीएलए प्रोसेस के अंदर COVAXIN को लेके कुछ और आप कह सकते हो टेस्ट या फिर क्लिनिकल ट्रायल्स हो सकते हैं यूएस के अंदर। प्रॉब्लम यह है इस बीएलए प्रोसेस में कि इसमें समय बहुत लगता है और emergency use authorisation emergency basis पे दिया जाता है, तो तुरंत ही आप वैक्सीन एडमिनिस्टर करना शुरू कर सकते हो। तो जब COVAXIN को शायद ये लगा कि अब इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन तो मिल नहीं पाएगा, तो बीएलए प्रोसेस के लिए उन्होंने अप्लाई कर दिया। तो ये एफडीए की तरफ से तो एक प्रकार का रिजेक्शन ही हो गया है आपका COVAXIN के लिए, और बीएलए प्रोसेस के जो रिजल्ट्स हैं वो बहुत डिलेड आने वाले, जल्दी आने वाले नहीं है। अब सारी उम्मीदें थी WHO के ऊपर कि WHO की तरफ से अप्रूवल मिल जाए, लेकिन अभी के लिए भी WHO की तरफ से अप्रूवल नहीं आया है। कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स यहां पे आ गई हैं। पांच अक्टूबर को WHO के अंदर एक बॉडी है SAGE, strategic advisory group of experts. अगर आप इस बॉडी के बारे में जानना चाहते हैं तो आप WHO body मतलब WHO की वेबसाइट पे जाके पढ़ सकते हैं सेज के बारे में। The Strategic Advisory Group of Experts on Immunization is charged with advising WHO on overall global policies and strategies, ranging from vaccines and technology research and development to delivery of immunization and linkages with other health interventions. तो ओवरऑल इस सेज ग्रुप की मीटिंग होने वाली है पांच अक्टूबर को, और वहां पे इस बात के ऊपर बहस होगी कि COVAXIN को अप्रूवल देना है या नहीं देना है।
और ये जो WHO का अप्रूवल देने का प्रोसेस होता है ना, इसमें पाँच स्टेप्स होते हैं अलग अलग जिसमें सबसे पहला स्टेप होता है कि acceptance of manufacturers EOI expression of interest. 19 अप्रैल को ही ये जो भारत बायोटेक है, इसने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट WHO के पास सबमिट कर दिया था। अगर इस एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट को WHO accept कर लेता, तब सेकंड स्टेप पे पहुँचते और वो स्टेप होता भारत बायोटेक और WHO के ऑफिशियल्स की मीटिंग। लेकिन यहाँ पे एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट को ही एक्सेप्ट नहीं किया WHO ने। क्यों नहीं एक्सेप्ट किया? तो वही प्रॉब्लम कि क्लिनिकल ट्रायल डाटा की कमी है। WHO ने बोला कि प्रॉपर तरीके से क्लिनिकल ट्रायल डाटा WHO के पास सबमिट नहीं किया गया, इसलिए हम अप्रूवल नहीं दे सकते। फाइनली भारत सरकार की तरफ से डिसीजन आया कि भाई 9 जुलाई तक जितने भी WHO ने ट्रायल डाटा के डॉक्यूमेंट्स मांगे थे, हम सारे के सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करवा चुके हैं। अभी सेज की मीटिंग होने वाली है 5 अक्टूबर को, और 5 अक्टूबर को अगर COVAXIN को अप्रूवल नहीं मिलता है तो ये इंडिया के लिए इंटरनेशनल एम्बेरसमेंट हो जाएगी। रीजन बीइंग कि जब शुरू शुरू में चाइना की साइनोवैक वैक्सीन बनी थी तो साइनोवैक वर्सेस COVAXIN की बात हो रही थी और बहुत सारी कंट्रीज ने साइनोवैक के कंपैरिजन में COVAXIN को इंपॉर्टेंस दिया। अब साइनोवैक को अप्रूवल मिल चुका है, लेकिन COVAXIN अभी भी अधर में लटकी है और केवल इंडियंस जिन्होंने COVAXIN लगाई है वही नहीं, 9 ऐसी कंट्रियां हैं जिन्होंने COVAXIN को अप्रूवल दिया है और अपने देश में COVAXIN लगवाई है, जिनके नाम है Guyana, Iran, Mauritius, Mexico, Nepal, Paraguay, Philippines, Zimbabwe. 8 countries except India. India को मिला दो तो 9 हो गई। COVAXIN को ना WHO ने अप्रूवल दिया है, ना फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने दिया है, ना ही यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी ने दिया है, ना ही यूके की medicine and health care product regulatory agency ने दिया है और ना ही कैनेडियन और ऑस्ट्रेलियन अथॉरिटीज ने अब तक COVAXIN को अप्रूवल दिया है। तो इसका फॉल आउट क्या होगा? फॉल आउट तो ये होगा, सबसे पहला फॉल आउट इमीडिएट बेसिस पे जिसने COVAXIN लगाई है वो फॉरेन ट्रेवल नहीं कर पाएगा। दूसरा, COVAXIN की जेन्युइननेस के ऊपर सवाल उठाए जाएँगे कि कोई भी इंटरनेशनल रेगुलेटरी एजेंसी इस समय पे COVAXIN को प्रॉपर अप्रूवल नहीं दे रही है। तो भारत सरकार के ऊपर भी उंगलियाँ उठ सकती हैं कि आपने कौन से डाटा के बेसिस पे इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन दिया COVAXIN को। इनफैक्ट जब ब्राजील में बात आई कि हाँ भाई ब्राजील COVAXIN को अप्रूवल देगा कि नहीं देगा, तो जो ब्राजील की वैक्सीन रेगुलेटरी बॉडी है ना, एनवीसा, ANVISA, उसने तक ने यह बोल दिया कि COVAXIN के ट्रायल्स में कुछ स्पेसिफिक स्टेप्स को स्किप किया गया जिसके बेसिस पे हम ये असेस कर सकते थे कि ये वैक्सीन एफिशिएंट है या नहीं है। मतलब ब्राजील के एनवीजा के हिसाब से ये पता चलता है कि ह्यूमन बॉडी में ये जो वायरस है प्रोलिफरेट नहीं करेगा COVAXIN देने के बाद, ये पूरी तरीके से प्रूव नहीं हुआ। हालाँकि इसको ब्राजीलियन वैक्सीन मतलब वैक्सीन नेशनलिज्म बोल के हमारे जो ये एक्सपर्ट्स थे, वैक्सीन एक्सपर्ट्स, इन्होंने वार्ड ऑफ कर दिया, हटा दिया इस पूरे के पूरे इशू को। तो ओवरऑल अभी के लिए 5 अक्टूबर को देखते हैं क्या होता है। अगर COVAXIN को 5 अक्टूबर को भी WHO की तरफ से अप्रूवल नहीं मिलता है, then it is going to be a big issue, क्योंकि एफडीए तो ऑलरेडी रिजेक्ट कर चुका है और अगर WHO इसको रिजेक्ट कर देता है, ओवरऑल अप्रूवल नहीं देता है, तो यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी और बाकी जो भी ऑर्गेनाइजेशन है दुनिया भर के, वो COVAXIN को अप्रूवल दें, इसके चांसेस काफी कम हो जाएंगे। तो let's see what happens in the context of COVAXIN. ये छोटी सी जानकारी थी। और सबसे खास बात यहां पे यह है कि जो सिर्फ एक रीजन यहां पे निकल के आ रहा है COVAXIN को अप्रूवल ना देने का, वो ये है कि propical, proper clinical trial data available नहीं है। अभी क्लिनिकल ट्रायल डाटा अवेलेबल नहीं है, ये आप कह सकते हो एक बहुत बड़ा इल्जाम है, क्योंकि सीधे सीधे डीसीजीआई की जेन्युइननेस पे सवाल उठेगा कि फिर डीसीजीआई ने इंडिया में इसका अप्रूवल कैसे दे दिया जब इंटरनेशनल एजेंसीज कह रही हैं कि डाटा अवेलेबल नहीं है। वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक नीचे दे रखा है।